नमस्कार, गुड लक टिप्स में आप सभी का स्वागत है। दर्शकों, रोज लेकर आते हैं हम आपका दैनिक राशिफल। बताएंगे आज क्या नया होने वाला है आपके दिन में, आपका दिन अच्छा होगा, साथ ही क्या लाभ दिलाएगा, साथ ही बताएंगे आपकी परेशानियों से बचने के कुछ आसान से टिप्स आपके इस पसंदीदा कार्यक्रम गुड लक टिप्स में। दर्शकों, क्या करना है आपको आज के दिन को सफल बनाने के लिए, साथ ही क्या कहता है आज का दैनिक राशिफल आप सभी के लिए, इसे बताने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं जाने माने ज्योतिष आचार्य पंडित मुकेश शास्त्री जी। पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है।
जय श्री कृष्णा, जय माता की, जय Shri Hari. Very good morning to all.
दर्शकों, आप सभी पंडित जी से जान सकते हैं आपकी परेशानियों और मुश्किलों से निकलने का हल बस कुछ आसान से उपायों के साथ। उसके लिए बस आपको हमें कॉल करना होगा। हमारा नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश होता रहेगा। कॉल करने के साथ बस आपको बताना है अपना नाम, जन्म की तारीख, जन्म का समय और जन्म का स्थान। तो चलिए, देर किस बात की है, उठाइए अपना फोन और कर दीजिए हमें कॉल। चलिए उससे पहले जान लेते हैं कैसा रहने वाला है आज का दैनिक राशिफल आप सभी का।
Good luck tip कार्यक्रम के सभी दर्शकों के ऊपर भगवान श्री हरि का, माँ लक्ष्मी का, माँ बगलामुखी का आशीर्वाद और कृपा दृष्टि हमेशा बनी रहे। आप सभी का कल्याण हो। आइए जानते हैं कि कैसी रहेगी आज के दिन आपके ग्रहों की चाल, सितारों की चाल, क्या कहती है आज के दिन किस्मत आपकी। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, इन सब पे चर्चा करेंगे। साथ ही जानेंगे रात्रि के समय शिव मंदिर में एक घी का दीपक कैसे आपकी फाइनेंशियल क्राइसिस को दूर कर सकता है, दरिद्रता को दूर कर सकता है, कैसे आपको मालामाल बना सकता है। तो शुरुआत करते हैं आज के दैनिक राशिफल के साथ में। प्रथम जो राशि वह है मेष राशि। मेष राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज आपका दिन थोड़ा सा स्लो रह सकता है, धीरे धीरे चलने वाला रह सकता है। धैर्य शांति के साथ बगैर आवाज किए अपने रास्ते पर आगे से आगे बढ़ने का प्रयास कीजिएगा। फ्यूचर के बारे में आज कोई एक अहम फैसला, अ बिग डिसीजन आज आपको करना पड़ सकता है। आज के दिन की सफलता के लिए लाल पुष्प अपने पूजा स्थल पर अर्पण कीजिएगा, निश्चित तौर पर दिन अच्छा गुजरेगा। अगली जो राशि है वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, अपनी प्लानिंग को आज बचा कर रखिएगा। It will be much better for you. बहुत ज्यादा एक्टिव होने की जरूरत नहीं है, लेकिन आगे की रूपरेखा मनी मन में बनाना शुरू कर दीजिएगा। सेहत को लेकर सावधानी रखिएगा। आज के दिन की सफलता के लिए माता रानी के चरणों में कमल का पुष्प अर्पण करके दिन की शुरुआत कीजिएगा, दिन अच्छा गुजरेगा। अगली जो राशि वह है मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज का दिन आपके लिए स्पेशल साबित हो सकता है। भूमि संबंधी कार्य बनेंगे, कोर्ट संबंधित मामलों में सफलता मिलेगी। आज आपको ध्यान ये रखना है कि आपकी जितनी भी एनर्जी है वो एक ही काम पर आपको नहीं झोंकनी है। आज के दिन की सफलता के लिए जल का दान कीजिएगा, दिन अच्छा गुजरेगा।
पंडित जी, आगे की राशियों की तरफ बढ़ने से पहले एक दर्शक हमारे साथ जुड़ी हैं, नेहा जी हैं भरतपुर से। अपने भाई यश के लिए जानना चाहती हैं। यश की जन्म की तारीख है 8/9/1999 और जन्म का समय है रात्रि का 10 बजे का। नेहा जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। प्रश्न पूछिए, सवाल पूछिए नेहा जी।
नमस्कार पंडित जी। हेलो।
जी नेहा जी,
हाँ जी पंडित जी, मेरे भाई के पूछना चाहती हूँ।
क्या जानना चाहती हैं अपने भाई के बारे में नेहा जी?
पंडित जी वो 12th class में है, कॉमर्स ले रखी है, तो पंडित जी बताओ ये जॉब कैसी मिलेगी? और पंडित जी बहुत मेहनत करता है, बताओ आगे इसका फ्यूचर कैसा रहेगा? जॉब सरकारी मिलेगी, प्राइवेट कैसी मिलेगी? जरा बताइए पंडित जी आप।
कौन सी क्लास में है? कौन सी क्लास में बेटा?
12th में कॉमर्स ली है पंडित जी।
अभी 12th में कॉमर्स ली है। ओके। देखिए नेहा, आपके जो ब्रदर हैं उनकी जन्म कुंडली के अंदर जो सबसे पहली बात तो है मघा नक्षत्र का जन्म है। मघा नक्षत्र गणमूल नक्षत्र में आता है। पैदा होते ही 27 दिन के अंदर उसकी पूजा होनी चाहिए। आपके माता पिता ने इसकी ये शांति करवाई है नहीं करवाई? अगर नहीं करवाई है तो योग्य आचार्य के निर्देशन में मघा नामक गंडमूल नक्षत्र की शांति अवश्य करवाएं। शनि का दान वगैरह सब करवाइएगा। बच्चे की जन्म कुंडली में एजुकेशन हाउस में सूर्य, बुध और चंद्रमा तीन ग्रह एक साथ बैठे हैं। निश्चित तौर पे शिक्षा के क्षेत्र में काफी आगे बच्चा जाएगा। जहां तक सरकारी नौकरी का सवाल है, इसके सरकारी नौकरी के घर का स्वामी जो शनि है वो इसका नीच का होके बैठा है, इसलिए इसकी कुंडली में सरकारी नौकरी का योग नहीं बनता है। दूसरी लाइन के अंदर प्राइवेट सर्विसेज में he can do much better. और चूंकि लग्न शनि है, लग्न में शनि बैठा है, तो he has to be careful regarding his decision. अपने निर्णय के प्रति सावधानी रखें। दो तीन चीज़ें जो उपाय हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। शनि नीच का एक तो सिर की चोट से इसको बचना है, गाड़ी घोड़े ध्यान से चलाने हैं। उसके साथ साथ में नीला और काला रंग इसको अपने जीवन में बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, स्पेशली शनिवार के दिन। नियमित रूप से शनिवार के दिन 7 बार हनुमान चालीसा का पाठ करें। पास में शनि मंदिर हो वहां जाके शनि भगवान को तेल अर्पण करें। हनुमान चालीसा नियमित रूप से पढ़नी इस बच्चे को, और एक 6.25 रत्ती का तिकोना मूंगा चांदी के अंदर धारण करना है। बाकी ओवरऑल इसका करियर बहुत अच्छा सेट होगा। प्राइवेट सेक्टर में काफ़ी अच्छा मुकाम हासिल करेगा, शिक्षा भी काफ़ी अच्छी हासिल करेगा। सिर्फ शनि का उपाय कर लीजिएगा, बाकी सब कुछ अच्छा है।
तो दर्शकों, अगर आपको भी कोई समस्या है जिससे आप काफी समय से परेशान चल रहे हैं, उसका समाधान ढूंढ रहे हैं, तो आप भी हमें कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश होता रहेगा। पंडित जी अभी चित्तौड़गढ़ से दर्शक जुड़ी हैं, उषा जी हैं। इनके जन्म की तारीख है 15/1/1992 और जन्म का समय सुबह का 7:15 का। उषा जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका,
हाँ जी।
बहुत बहुत स्वागत है आपका। प्रश्न पूछिए,
अच्छा, thank you.
सवाल पूछिए उषा जी, क्या पूछना चाहती हैं, क्या परेशानी है?
मेरी जॉब कब तक लगेगी ये?
कौन सी जॉब चाहती हो बेटा?
मैं कुछ ना फॉर्म भरूँ, मतलब ये वैकेंसी निकल रही ना अभी।
हाँ हाँ,
अभी वैकेंसी निकल रही ना बहुत सारी, तो उसमें किसमें मतलब बैठता है वो?
किस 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 वैकेंसी में फॉर्म भरा है?
अभी तो चल रही है, अब भरूंगी।
सरकारी नौकरी चाहती हैं लगता है पंडित जी।
क्वालिफिकेशन क्या है बेटा?
पंडित जी MA किया है इन्होंने और ये भी जान जी।
हेलो। मैंने MA किया है।
गुड। ऐसा है बेटा उषा, आपकी जन्म कुंडली के अंदर सरकारी नौकरी के योग बनते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। सन 2018 आपके जीवन का टर्निंग ईयर साबित हो सकता है। अगले वर्ष 2018-19 के अंदर आपकी सरकारी नौकरी के योग बनते हैं। राहु मंगल का अंगारक योग है। अपने दिमाग को स्थिर रखिए, अपने विचारों को स्थिर रखिए और मेहनत कीजिए। किसी भी कंपटीशन में सक्सेस के लिए you need better luck. आपका भाग्य अच्छा है, लेकिन दिमाग के अंदर जो उच्चाटन रहता है, फ्लक्चुएशन रहता है, उसको कंट्रोल करके रखिए। पास में कोई भैरव जी का मंदिर हो तो रविवार को भैरव जी के दर्शन कीजिए, दाल की कचौरी, दही और इमरती चढ़ाइए। आने वाले समय में गोमेद रत्न मध्यमा उंगली के अंदर धारण कर लीजिए, 5.25 रत्ती का चांदी में नियमित रूप से उठ के सूर्य भगवान को जल का अर्ध अवश्य प्रदान करें। स्नान आदि से निवृत्त होने के पश्चात में हो सके तो आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें। 101% आपको सरकारी नौकरी की प्राप्ति होगी। और साथ में आपकी कुंडली के अंदर एक दोष है, वो दोष है पितृदोष। तो अपने मदर को बोलिए, अपनी माता को बोलिए कि जहाँ वो पानी का मटका भर के रखती है घर में रसोई में, वहाँ पे पितरों के नाम का शुद्ध देशी घी का दीपक अवश्य जलाए। बाकी आपकी कुंडली बहुत अच्छी है, सरकारी नौकरी के योग 101% बनते हैं।
पंडित जी अभी के लिए एक दर्शक भी हमारे साथ जुड़ी हैं, मीना जी हैं कोटा से, अपने पुत्र के बारे में जानना चाहती हैं। इनके पुत्र की जन्म की तारीख है 23/12/1982। मीना जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। अपने पुत्र के जन्म का समय बताइए और प्रश्न पूछिए। पंडित जी 3 बजे का समय है इनके पुत्र के जन्म का, सुबह का। मीना जी बहुत बहुत स्वागत है, सवाल पूछिए।
हाँ, श्री कृष्णा जी, जय श्री कृष्णा।
जय श्री कृष्णा।
हाँ, मेरे बेटे का जन्म है 23 दिसंबर 1982। मैं
जी बेटा।
हाँ, मेरे बेटे ने मकान शुरू कराया, 2 साल हो गए।
क्या किया है?
और बुधवार की रात को 3 बजे।
पंडित जी लगता है कि कुछ व्यवधान है आवाज में।
नहीं, आप पूछना क्या चाहते हैं?
मकान बनाना चालू करा है ना, तो बन ही नहीं रहा है।
जी पंडित जी, मकान बनाना चालू किया है, बन नहीं रहा है।
देखिए, ऐसा है, आपके बच्चे की जो जन्म कुंडली है उसके हिसाब से इस बच्चे को अभी बुध की महादशा राहु का अंतर चल रहा है। अगस्त 2016 से इसको बुध की महादशा <coughs> राहु का अंतर फरवरी 2019 तक रहेगा। राहु का जो काम है वो हर काम में अड़चन डालना है। राहु इसके भाग्य स्थान में बैठा है, तो राहु जो है वो अड़चन डालता है, जिसके कारण हर काम में थोड़ी सी डिले होती है। तो हमारे हिसाब से इसका जो अच्छा समय है वो फरवरी 2019 से शुरू होगा, यानी लगभग एक साल का समय अभी और लग सकता है। एक साल के पश्चात में इसके जीवन का सर्वश्रेष्ठ समय शुरू होगा। आपके बच्चे की कुंडली बहुत अच्छी है, शनि उच्च का है, मंगल उच्च का है। आप तो सिर्फ एक काम कीजिए, हर रविवार को पास में आपके यहाँ पे भैरव जी का मंदिर हो या चंबल नदी है कोटा के अंदर, तो वाइट उड़द की दाल के बड़े बनाइए, सफ़ेद उड़द की दाल के बड़े बनाइए, 11, 21, 51 बगैर नमक मिर्च के। फिर हर बड़े पे एक एक लौंग लगाकर अपने बच्चे को दे दीजिए, उसके हाथ में रख के वो प्रार्थना करके कि मेरी जो भी मकान के कंस्ट्रक्शन में जो भी हर्डल्स आ रही, रुकावटें आ रही, वो सब दूर हो और मेरा मकान बने। इस प्रार्थना के साथ में उन बड़ों को, मछलियों को खिला दे। ऐसा कम से कम 11 रविवार करें। जितनी भी हर्डल्स हैं, जितनी भी रुकावटें हैं, उन सब रुकावटों से मुक्ति मिलेगी।
तो चलिए दर्शकों भी आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं क्या कुछ खास है आज कर्क सिंह और कन्या राशि वाले जातकों के लिए।
कर्क राशि की बात कर लेते हैं। पैसों से जुड़े मामलों में आज सोच समझकर निर्णय कीजिएगा। व्यापार में विवादों का निपटारा होगा, लाभ होगा। कार्यस्थल पर वातावरण पक्ष का रहेगा। किसी के साथ बहस विवाद से बचिएगा। केसर का तिलक लगाकर घर से निकलेगा, दिन अच्छा गुजरेगा। अगली जो राशि वो सिंह राशि। आज कोई पुराना काम जो रुका हुआ है वो आज पूरा हो सकता है। कानूनी बातों का निर्णय आज सोच समझ कर कीजिएगा। मन थोड़ा इमोशनल आज हो सकता है, व्यथित रह सकता है, इसलिए अपने इमोशंस में आकर कोई गलत आज स्टेप मत उठा लीजिएगा। आज के दिन की सफलता के लिए माँ का आशीर्वाद लेकर दिन की शुरुआत कीजिएगा, दिन अच्छा गुजरेगा। कई बार हमारे जो बच्चे हैं इमोशंस में आके गलत कदम उठाते हैं। ध्यान रखिए, मन तो परिवर्तित होता रहता है। यह मनुष्य जीवन बहुत मुश्किल से आप लोगों को मिला है, इसे व्यर्थ में मत जाने दीजिए।
इसका सदुपयोग कीजिए। चलिए बात करते हैं कन्या राशि के बारे में। कन्या राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज का दिन आपके लिए मिश्रित फल देने वाला रहेगा। व्यापार में लाभार्जन यानी प्रॉफिट थोड़ा कम होने का योग है। स्वास्थ्य थोड़ा कमजोर रह सकता है। गलतफहमी से बचना होगा, otherwise it will create some hurdles for you. आज के दिन की सफलता के लिए छोटी कन्या को कुछ भोजन करवा दीजिएगा, दिन अच्छा गुजरेगा।
तो दर्शकों, फिलहाल के वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का, कहीं मत जाइएगा, जल्द हाजिर होते हैं।